नमस्कार, आज हम बनाने जा रहे हैं राजस्थानी और गुजराती मिठाई mohanthal. दानेदार और मुंह में जाते ही घुल जाने वाली यह मिठाई सभी को बहुत पसंद आती है। स्वागत है आपका मेरे चैनल SHADES OF FOOD में। Mohanthal बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम Mota besan लिया है। यह आपको किसी भी किराने की शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। अब इसमें 50 ग्राम घी डालेंगे मोयन के लिए। आप चाहें तो इस समय थोड़ा सा दूध भी ऐड कर सकते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे। यह प्रक्रिया इसलिए अपनाई जाती है कि besan का टेक्सचर दानेदार आए और इसकी बर्फ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बने। इस तरह से मिक्स करने के बाद में कुछ इस तरह से इसकी मठरी बनने लग जाएगी। आप चाहें तो इस समय इसे एक बार चलनी से छान भी सकते हैं। गुनगुना पानी ऐड करेंगे और ना नरम और ना सख्त आटा गूँथ कर तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए आटा गूँथेंगे और इसे पाँच से दस मिनट का ढककर रस रेस्ट देंगे। अब उसके बाद में इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ लेंगे और मुठरी तैयार कर लेंगे। गोल या लंबी किसी भी शेप के मुठरी आप तैयार कर सकते हैं। सारे besan की इस तरह से मठरी तैयार करने के बाद में एक कढ़ाई के अंदर घी लेंगे और उसे एकदम अच्छे से गर्म होने देंगे। देखिए पूरे besan की इतनी मठरियाँ बनकर तैयार हो जाएगी। अब कढ़ाई में घी डालेंगे। आप चाहें तो तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इन्हें तलने के लिए, लेकिन मिठाई का स्वाद घी से ही आता है। एकदम धुआंधार घी या तेल गर्म हो जाना चाहिए, फिर यह मठरी डालें, नहीं तो इस पर झाग आके ये कढ़ाई से बाहर निकल जाएगा। और अब आंच थोड़ी धीमी कर देंगे और इन्हें सुनहरा होने तक भूनेंगे। आइए तब तक इसके लिए चाशनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। 500 ग्राम besan के अंदर बराबर मात्रा की यानी 500 ग्राम चीनी डालेंगे। आप चाहें तो हल्का सा मीठा कम भी कर सकते हैं। एक गिलास पानी डालेंगे और थोड़ा सा दूध डालेंगे, जिससे कि चीनी की जो भी इम्प्योरिटी है वह निकल जाएगी। कुछ इस तरह से सुनहरी होकर हमारी मठरियाँ तैयार हो चुकी है। बाकी मठरियाँ भी तल लेते हैं। थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे चाशनी के अंदर। आधा गिलास दूध मैंने इस्तेमाल किया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से चाशनी के ऊपर झाग आ जाएगा। एक चलनी की सहायता से इसे सारा बाहर निकाल देंगे। सारा झाग निकालने के बाद में हमारी चाशनी एकदम साफ बनकर तैयार हो जाएगी। अच्छे रंग के लिए इसमें हल्का सा केसर या येलो फूड कलर ऐड करेंगे। केसर से इस मिठाई का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। एक से डेढ़ तार की चाशनी बनकर तैयार हो गई है। देखिए चम्मच से उठाकर इस तरह से डालेंगे तो तार निकलने लग जाएगा, उससे आपको पता चल जाएगा। मठरियाँ भी सारी तलकर तैयार हो चुकी हैं। अब इन्हें एक एक करके फोड़ लेंगे और मिक्सर जार में डालकर इनका दानेदार पाउडर तैयार कर लेंगे। एकदम बारीक पाउडर भी तैयार नहीं करना है। दानेदार टेक्सचर इस मिठाई को बहुत ही बढ़िया स्वाद देता है। एक बार आप ज़रूर बना के देखिएगा। बहुत ही आसानी से ये मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी और आपके घर में बच्चों को और मेहमानों को ये बहुत ही पसंद आएगी। Rajasthan में या Gujarat में तो हर त्यौहार पर यह मिठाई बनाकर रखी जाती है। देखिए दानेदार टेक्सचर है एकदम। अब इसमें डालने के लिए हम मावा भूनेंगे। इस मैंने 250 ग्राम मावा लिया है। एक चम्मच छोटा घी का डालेंगे कढ़ाई के अंदर और धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट के लिए मावे को भूनेंगे। बादामी कलर हो चुका है इसका और इसका सारा दूध भी सूख चुका है। अब इसे निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई के अंदर 200 ग्राम के आसपास घी लेंगे और जो besan हमने पीस कर तैयार किया था वह ऐड करेंगे। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब घी हल्का सा गर्म हो चुका है, जो besan हमने पीस कर रखा था वह इसमें डालेंगे और धीमी आंच पर इसे 10 से 15 मिनट के लिए भूनेंगे कि इसका रंग सुनहरा हो जाए। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा क्योंकि हमने मठरियाँ पहले तल ली थी, इसलिए इसको सेकने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अब सेकने के बाद में इसके अंदर जब ये सुनहरा हो जाए, इसमें चाशनी ऐड करेंगे। चाशनी को अच्छे से मिक्स करेंगे, आंच धीमी ही रहने देंगे। देखिए बहुत ही बढ़िया स्वाद और खुशबू आएगी इसकी। बहुत ही स्वाद ये मिठाई बनकर तैयार होती है। आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, कमेंट और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। जो मावा हमने भून कर रखा था वह भी ऐड करेंगे और स्वाद के लिए इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहें तो इस समय थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से मिलाएंगे कि चाशनी और मावा पूरे मिक्सचर में अच्छे से मिक्स हो जाए। थाली पर घी से ग्रीस करेंगे और सारा मिक्सचर डाल देंगे। पाँच से छः घंटे के लिए सेट होने देंगे। ऊपर हल्का सा इलायची पाउडर, अगर आप चाहें तो चांदी का वर्क और ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। तैयार है mohanthal recipe. पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।